सभी जानते हैं कि केसरिया रंग भारतीय सभ्यता, संस्कृति, सनातन संस्कृति का प्रतीक है। पठान फिल्म में केसरिया रंग को बेशर्म रंग कहा गया है।
बीजेपी के विधायक हरिभूषण ठाकुर बचौल जी हैं हमारे साथ। विधानसभा का शीतकालीन सत्र चल रहा है और आज अंतिम दिन है। सर, फिल्म पठान को लेकर जिस तरीके से विवाद हो रहा है और केसरिया रंग को जो है हिंदू का, सनातन धर्म का जो है विरोध किया जा रहा है, क्या?
देखिए, ये लोग सोची समझी राजनीति और गजवा हिंद और इस्लामिकरण करने का जो पीएफआई का प्लान था बीस सौ सैंतालीस तक, उसका एक अंग है। और सभी जानते हैं कि केसरिया रंग भारतीय सभ्यता, संस्कृति, सनातन संस्कृति का प्रतीक है। उसको नीचा दिखाने के लिए पठान फिल्म में केसरिया रंग को बेशर्म रंग कहा गया है। हम आपके माध्यम से सारे लोगों को अपील करेंगे कि ऐसे तत्वों को, मानसिकता को ध्वस्त करने के लिए उस फिल्म को न देखें और उसका बाइकआउट करें।
आप लोग कैसे विरोध करेंगे इसको लेकर? बीजेपी कैसे विरोध करेगी?
अभी तो हम लोग जहरीली शराब पर लगे हैं, उसके बाद करेंगे उसको।
जी, जहरीली शराब से मुआवजा देने की बात जो कही जा रही है, गोपालगंज में दिया गया है, लेकिन मुख्यमंत्री अड़े हुए हैं कि मुआवजा नहीं देंगे। इसको लेकर आज सदन में क्या होगा?
सदन नहीं चलेगा, सड़क से लेकर संसद तक कल से सड़क पर आंदोलन चलेगा। मुआवजा देना होगा। उन बेवा का क्या कसूर है, महिला का, उन बच्चा जो अनाथ हो गया उसका क्या कसूर है, इसलिए देना पड़ेगा मुआवजा।
शराब माफियाओं को, कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया है सिर्फ, और लेकिन अभी भी
वो खाना पूरी है, बेचने वाला बड़ा बड़ा माफिया तो सरकार से संरक्षण पा रहा है।
तो देखिए, साफ तौर से हरिभूषण ठाकुर बचौल जी थे, उन्होंने कहा कि जो केसरिया रंग को बेशर्म रंग बताया गया है पठान फिल्म में, इसका विरोध हम लोग करेंगे सड़क से लेकर सदन तक और इसका विरोध करते रहेंगे। अभी शराब को लेकर हम विरोध कर रहे हैं और सदन चलने नहीं देंगे। आज शीतकालीन सत्र का अंतिम दिन है और अंतिम दिन भी हंगामा बीजेपी के द्वारा देखा जा सकता है। तो ऐसे में लगातार बीजेपी जो है विरोध कर रही है और मुआवजा देने की बात कह रही है। बीजेपी के तमाम जो विधायक हैं या नेता प्रतिपक्ष की बात करें तो नेता प्रतिपक्ष ने भी विधान परिषद के सम्राट चौधरी ने सीधे तौर पर पूरा आंकड़ा उन्होंने दिखाया कल और कहा कि गोपालगंज में मुख्यमंत्री ने 16 लोगों को जो है मुआवजा दिया था, एक वक्त में 12 लोगों को दिया गया था और एक वक्त में 2016 में ही चार लोगों को मुआवजा दिया गया था। आखिर सिवान में क्यों नहीं दिया जा रहा है? सारण जिले में जो मौत हो रही है उन उन लोगों को क्यों नहीं दिया जा रहा है? ये तमाम बातों को लेकर आज हरिभूषण ठाकुर बचौल ने सीधे तौर पर कहा कि आज भी सदन नहीं चलने देंगे। अपने सहयोगी अमित के साथ बने रहें the HD news के लिए और देखते रहें the HD news.
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।